मेरे इस YouTube चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है। इससे पहले हम लोग प्रश्नावली 1.2 के क्वेश्चन नंबर फोर तक देख चुके हैं। अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे कहा गया है कि जांच कीजिए कि क्या प्राकृतिक संख्या n के लिए संख्या छः घात n अंक शून्य पे समाप्त हो सकती है। तो हम लोग जानते हैं कि छः घात n शून्य पे समाप्त तो होगी तो इनके लिए कुछ शर्त है। तो पहली जो शर्त है वो संख्या पाँच से विभाज्य होनी चाहिए, पाँच से विभाज्य होनी चाहिए। और दूसरी शर्त हो गई अंक गणित के आधारभूत प्रमेय से जब हम लोग उसका अभाज्य गुणनखंड निकाले तो उसमें पाँच शामिल होने चाहिए उस अंक में। ये दो शर्त है। तो अभी हम लोग देख रहे हैं कि ये दो शर्त को ये फॉलो कर रहा है कि नहीं। तो छः का घात n, तो हम लोग छः का घात जब वन लेते हैं तो छः आ रहा है, छः का घात दो तो छत्तीस, छः का घात तीन तो दो सौ सोलह। यहाँ तीनों में देख रहे हैं कि शून्य पे समाप्त नहीं है। क्यों? क्योंकि यह पाँच से विभाज्य नहीं है। इनमें से कोई भी संख्या पाँच से विभाज्य नहीं है, मीन्स कि यह पहले शर्त को फॉलो नहीं कर रहा है। दूसरी जो हमारी शर्त है कि अंकगणित के आधारभूत प्रमेय से जो संख्या है उसमें हम जब अभाज्य गुणनखंड निकालें तो उसमें क्या होना चाहिए, पाँच शामिल होनी चाहिए। तो जब हम लोग अभाज्य गुणनखंड निकाल रहे हैं तो इसमें दो और तीन के अतिरिक्त तो कोई भी संख्या नहीं है। इसका मतलब क्या कि छः घात n शून्य पे समाप्त नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर जा रहे हैं। व्याख्या कीजिए कि सात गुने ग्यारह गुने तेरह प्लस तेरह और सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक प्लस पाँच भाज्य संख्या क्यों है। तो भाज्य संख्या क्यों है, तो यहाँ हम लोग जानेंगे कि भाज्य संख्या जानते हैं कि अभाज्य संख्या के गुणनफल को कहते हैं अंक गणित के आधारभूत प्रमेय से। तो यदि यह संख्या अभाज्य संख्या का गुणनफल होगा तो ये भाज्य संख्या होगा। तो हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि तेरह टू टाइम्स है तो तेरह कॉमन ले रहे हैं।
तो सात गुने ग्यारह गुने एक प्लस एक तो हो गया तेरह गुने अठहत्तर। तो हम लोग अठहत्तर का क्या कर रहे हैं, अभाज्य गुणनखंड निकाल रहे हैं। तो क्या हो जाएगा, दो से उनचालीस दूनी अठहत्तर, तीन से तेरह तिया उनचालीस, तो क्या हो गया तेरह गुने दो गुने तीन गुने तेरह। मतलब क्या यह अभाज्य संख्या का गुणनफल है। तो अभाज्य संख्या के ही गुणनफल को हम लोग क्या कहते हैं, भाज्य संख्या कहते हैं। ये तो समझ में आ गया। अब जो हमारा नेक्स्ट अंक है वो देख रहे हैं, सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक प्लस पाँच। इसमें भी देख रहे हैं कि पाँच टू टाइम्स है तो पाँच को कॉमन ले लेते हैं। तो बच क्या गया, सात गुने छः गुने एक गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक प्लस एक, तो पाँच गुने एक हजार नौ। तो ये संख्या अभाज्य संख्या का गुणनफल है। तो ये दोनों संख्या भाज्य संख्या हो गई। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी खेत के मैदान में चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि उसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए कि वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं। कितने समय बाद वे अपने प्रारंभिक स्थान पे मिलेंगे? तो यहाँ पे हम लोग को ये बताया गया है कि एक वृत्ताकार पथ है जिसमें सोनिया को 18 मिनट और रवि को, सोनिया को एक चक्कर लगाने में 18 मिनट और रवि को एक चक्कर लगाने में 12 मिनट लगते हैं। तो इसे हम लोग हिट और ट्रायल मेथड से भी बना सकते हैं, एलसीएम से क्विक बना। तो एलसीएम निकाल रहे हैं हम लोग किसका, 18 और 12 का। तो अभाज्य गुणनखंड विधि से निकाल रहे हैं तो क्या हो गया, दो तिया छः, छः त्रिक अठारह, बारह का दो दूनी चार, चार तिया बारह। तो एलसीएम में हम लोग पहले क्या देख रहे हैं अभाज्य गुणनखंड विधि से कि कौन सा अंक कॉमन है, तो दो और तीन कॉमन है। उसके बाद ये जानते हैं कि कौन सा अंक रिमाइंडर है, तो क्या हो गया दो गुने तीन, तो क्या हो गया दो तिया छः, छः दूनी बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस मिनट।
छत्तीस मिनट मीन्स कि छत्तीस मिनट बाद, छत्तीस मिनट बाद वे अपने प्रारंभिक स्थान पे मिलेंगे। आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स सेवन समझ में आया होगा। Thanks for watching.